फरीदाबाद में एक बार फिर केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुज्जर और अनशनकारी बाबा राम केवल आमने सामने आ गए। बाबा राम केवल द्वारा टूटी पड़ी हार्डवेयर प्याली चौक रोड को लेकर धरने की चेतावनी देने के बाद मंत्री कृष्णपाल गुज्जर ने एक प्रेस वार्ता में बाबा को ढोंगी बाबा कहकर संबोधित किया और कहा कि बाबा उन विषयों पर धरना प्रदर्शन करते हैं जो प्रोजेक्ट बनने वाले होते हैं, जिस पर बाबा राम केवल ने मंत्री कृष्णपाल गुज्जर को जवाब देते हुए कहा कि साधु महात्माओं और समाज सेवियों के लिए इस तरह के शब्द प्रयोग करना मंत्री साहब को शोभा नहीं देता। फरीदाबाद के लिए दुर्भाग्य की बात है कि सांसद साहब के सामने कोई मजबूत विपक्ष नहीं है। ये हमेशा से मुझे ही विपक्ष मानते हैं। इससे पहले भी वो हार्डवेयर प्याली चौक रोड को लेकर धरना प्रदर्शन कर चुके हैं। तब सरकार ने उन्हें झूठ बोलकर धरना समाप्त करने को कहा था, मगर इस बार वो अपना धरना सड़क बनने तक खत्म नहीं करेंगे। इतना ही नहीं, बाबा ने मंत्री कृष्णपाल गुज्जर पर आरोप लगाते हुए कहा कि सांसद साहब ने अपने कार्यकाल में किसी भी परियोजना को पूरा नहीं करवाया है। उनके समय में शुरू किए गए सभी प्रोजेक्ट अधूरे ही पड़े हैं। साथ ही करोड़ों रुपए का घपला भी हो रहा है, जिसका उदाहरण मंझावली पुल को लेकर दिया गया।
देखिए, अब मैं बाबा के बारे में क्या बोलूं, ये बाबा नहीं है, ये ढोंगी है।
आज यहाँ पहुँचे
पल्ला पुल बनने वाला था, जब पास हो गया, जब बनने वाला धरने बैठ गया।
तो बैठ
अब उसको पता हार्डवेयर वाली चौक बनने वाली है, सड़क बनने वाली, तो बैठ गए।
बनने वाली है।
ये प्याली हार्डवेयर रोड वो रोड है जो हमने दो साल पहले भी इस पे धरना प्रदर्शन किया था, तेरह दिन का अनशन किया था और सरकार ने हमारे साथ छल करके हमको आश्वासन दिया कि हम छः महीने में इसको टेंडर करके और नहीं बना देंगे, लेकिन 40 लाख के आसपास का बजट उन्होंने पास किया और इस पर लीपा पोती करके हमें शांत कर दिया। अब दो साल होने को आए, अगर हम दोबारा से उस मांग को दोबारा उठा रहे हैं तो सांसद महोदय के मुताबिक कि जी जिन सड़कों की फाइलें पास हो जाती हैं, पुलों की फाइलें पास हो जाती हैं, मैं उन पर धरना प्रदर्शन करता हूँ। मेरी दो बार जाते जाते जान बची, ठीक है, और तीसरी बार फिर मैं जोखिम में डालूँगा। सांसद महोदय से फिर गुजारिश कर रहा हूँ कि सांसद महोदय मेरी हाथ जोड़ के विनती है, जाने बहुत जा चुकी हैं सड़क पर, आप उनको उसको बनवा दीजिए, मैं आपका सदा ऋणी रहूँगा। और ये जजिया कर अगर आप वो नहीं हटा सकते दिल्ली की तरफ तो गुड़गांवा की तरफ हटा दीजिए। मेरे इस शहरवासियों को, मेरे प्रियजनों को कम से कम ये सुविधा तो मिल जाए कि हाँ आ, ये टोल हटा लिया गया है, जिसको आप बार बार जजिया कर कहते हैं, वो जजिया कर हटवा दो मेरे मालिक। ये सल्तनत नहीं है, ये प्रजातंत्र है, लोकतंत्र है, ये सरकार है, आप सरकार हैं इस शहर की। प्रयास नहीं, मैंने वार्निंग दी है, मैं और जाने नहीं जाने दूंगा, मैं बिल्कुल भी और जाने नहीं जाने दूंगा। मेरा गला रुक जाता है, मैंने चार लाशें देखी हैं, मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं एक तारीख से अनशन पर जाऊंगा।